Welcome to my YouTube channel the light of knowledge. हम लोगों ने प्रीवियस lecture में जो टाइप ऑफ केमिकल फार्मूलाज देखी थी, आज हम कुछ नई टर्म्स देखेंगे कि आपकी ये टर्म्स आपको क्या बताना चाहती हैं। सबसे पहली टर्म आपके पास है Molecular mass। Molecular mass क्या है? It is the sum of atomic masses of all atom present in one molecule of compound. ये क्या कहते हैं कि जब किसी मॉलिक्यूल, अब देखो मॉलिक्यूल जो है हमारे पास ग्रुप ऑफ एटम्स है, काफ़ी सारे एटम अटैच होने के बाद जो एक मॉलिक्यूल बनाते हैं। तो वो क्या कह रहे हैं, अब आपको एक बात पता होनी चाहिए कि हर एटम का एक स्पेसिफिक मास होता है जिसे हम Atomic Mass कहते हैं। ठीक है, एक एटम के मास को सिंपली हम Atomic Mass कहते हैं। जब हम एक मॉलिक्यूल देखते हैं, फॉर एग्जांपल आप वाटर का मॉलिक्यूल देख रहे हो, तो वाटर के मॉलिक्यूल में आपके पास हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एक स्पेसिफिक जो है रेशियो के साथ अटैच हुई हुई है। अगर आप उन एटम्स के, मिसाल के तौर पर वाटर में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अगर आप Atomic Mass को सम करो तो आपके पास उन सबको ऐड कर दो तो आपके पास आपके पास मॉलिक्यूल का मास आ जाएगा कि आपके उस मॉलिक्यूल का, वाटर मॉलिक्यूल का कितना मास है। तो इसको आप नेम दे दोगे Molecular mass का। ठीक है, क्या हुआ, आपको पता है कि मॉलिक्यूल किस तरह बनता है, एटम की एटम्स आपस में लिंक करते हैं और मॉलिक्यूल बन जाता है। हर मॉलिक्यूल का एक स्पेसिफिक एटॉमिक नंबर है। अब इसी तरह मॉलिक्यूल का भी एक एटॉमिक नंबर होगा क्योंकि एटम का भी एक स्पेसिफिक एटॉमिक नंबर है। तो उन वो एटम्स जो कि एक मॉलिक्यूल में मौजूद हैं, अगर हम उन सब के Atomic Mass को सम कर दें तो हमारे पास Molecular mass आ जाएगा, मॉलिक्यूल का मास आ जाएगा, जिसे आप Molecular mass कह रहे हो। फॉर एग्जांपल आप, मैंने आपको वाटर की एग्जांपल दी थी, वाटर का एक मॉलिक्यूल है, आपके पास यहाँ पर दो हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल है और एक जो है वो ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल है। अब क्या है, हमारे पास हाइड्रोजन का जो Atomic Mass होता है वो वन होता है, क्योंकि दो हाइड्रोजन मौजूद हैं इसीलिए हम इसे टू के साथ मल्टीप्लाई करवा देंगे। एक ऑक्सीजन मौजूद है तो एक ही ऑक्सीजन का Atomic Mass लेंगे और ऑक्सीजन का Atomic Mass आपके पास होता है sixteen. One multiply by two is equal to two, two plus sixteen is two plus sixteen is equal to eighteen. ठीक है, अब इसका Atomic Mass को एक्सप्रेस करने के लिए हमारे पास एक यूनिट होता है जिसे हम ए एम यू कहते हैं। ठीक हो गया। अब क्या किया आपने, आ, दो एटम्स के Atomic masses को जब सम किया तो आपके पास मॉलिक्यूल का मास आ गया। अब ये आपके पास वाटर मॉलिक्यूल का मास है जिसका जो जिसका जो जिसकी वैल्यू है एटीन ए एम यू। ठीक है, अब इसी तरह एक और मॉलिक्यूल ले लें, आपके पास एक मॉलिक्यूल है कार्बन डाइऑक्साइड जिसमें एक कार्बन अटैच हुई हुई है दो ऑक्सीजन के साथ। ठीक हो गया।
आपने क्या करना है, एक कार्बन का ले लेना है और दो ऑक्सीजन के Atomic masses को लेने हैं, ठीक है। आपको, आपको पता होना चाहिए कि कार्बन का Atomic Mass आपके पास 12 होता है, ऑक्सीजन का आपके पास 16 होता है। क्योंकि यहाँ पर दो ऑक्सीजन है तो आप इसको 2 से मल्टीप्लाई करवा दोगे। 16 टू ज़ार आपके पास हो जाएगा 32, 32 प्लस 12 हो जाता है आपके पास 44 A M U. 44 A M U हमारे पास Molecular mass है किसका, कार्बन डाइऑक्साइड का। मैंने आपको काउंट करना भी सिखा दिया कि किस तरह आप जो है Molecular mass को निकाल सकते हो। अब उसके बाद आ जाता है Formula mass. Formula mass क्या है, ये हमारे पास है sum of atomic number of atom present in ionic compound, ठीक है। जिस तरह आपने प्रीवियस lecture में देखा था कि फार्मूला यूनिट आयोनिक कंपाउंड का, अ, फॉर-, अ, वो था, फार्मूला था, ठीक है। Formula unit atomic, uh, sorry ionic compound का आपके पास फार्मूला था। इसी तरह Formula mass आपके पास मैस होगा किसी भी आयोनिक कंपाउंड का। आप किसी भी आयोनिक कंपाउंड में मौजूद एटम के Atomic masses को जब सम कर लेते हो, उनको एडअप कर लेते हो, आपके पास Formula mass आ जाता है उस आयोनिक कंपाउंड का। अब क्या है, Formula mass निकालने का भी सेम यही तरीका है जिस तरह Molecular mass है। आपने फॉर एग्जांपल एक आयोनिक कंपाउंड ले लिया N A C L, sodium chloride. Sodium का हमारे पास Atomic Mass होता है, पीरियोडिक टेबल में से आप देख सकते हो 23, और आपके पास जो है वो क्लोरीन का होता है 35.5। जब आप इन दोनों को सम अप करते हो आपके पास आ जाता है फिफ्ट, अ, फि-, अ, 58.5 ए एम यू। ये आपके पास Formula mass है किसका, सोडियम क्लोराइड का। इसी तरह आप कैल्शियम कार्बोनेट ले लेते हो, कैल्शियम का आपके पास Atomic, अ, अ, Mass होता है 14, कार्बन का होता है 12 और ऑक्सीजन का होता है 16। क्योंकि यहाँ पर तीन, तीन ऑक्सीजन है तो इसीलिए आप इसको 3 से मल्टीप्लाई करवा दोगे। जब आप इन सबको, अ, सम करोगे तो आपके पास आंसर आएगा 100 ए एम यू। ये आपके पास कैल्शियम कार्बोनेट का मॉलिक्यूल का जो कि एक आयोनिक कंपाउंड है उसका Formula mass है। ठीक हो गया, ये आपने देख लिया। अब आ जाते हैं आपके पास तीन नई टर्म है, gram atomic mass, gram formula mass, gram, uh, uh, gram molecule mass, gram formula mass. अब क्या किया उन्होंने, Atomic Mass मैंने आपको बताया एटम के मैस को Atomic Mass कहते हैं, मॉलिक्यूल के मैस को Molecular mass कहते हैं और आयोनिक कंपाउंड के मैस को Formula mass कहते हैं। अब इन सब के आगे उन्होंने ग्राम लगा दी। ये ग्राम लगाने का क्या मकसद है, जब आप किसी एटम के मैस को ग्राम में, अब आपको पता है आप Atomic Mass को रिप्रेजेंट करते हो ए एम यू में, ठीक है, ए एम यू में। इसी को आप Atomic Mass भी इसी से ही जो है वो एक्सप्रेस करते हो, Molecular mass भी इसी से ही करते हो, और अगर Formula mass देख लो तो वो भी इसी से करते हो। ए एम यू आपके पास यूनिट है Atomic Mass, Formula mass और Molecular mass को एक्सप्रेस करने का। लेकिन अगर हम इसी Atomic Mass को ए एम यू की बजाय ग्राम में एक्सप्रेस कर दें, ए एम यू हटा के ग्राम लगा दें, तो वो हमारे पास बन जाएगा gram Atomic Mass. ठीक है, Atomic mass of an element express in grams Is known as gram atomic mass. अब इसको gram atomic mass की जगह आप मोल भी कह सकते हो। फॉर एग्जांपल आपके पास एक हाइड्रोजन का एलिमेंट लिया है, 1 gram of atomic mass of hydrogen. आपको पता है हाइड्रोजन का हमारे पास जो Atomic Mass होता है वो 1 ए एम यू होता है। अगर हम ये ए एम यू हटा कर इसको ग्राम में रिप्रेजेंट कर दें तो ये हमारे पास gram atomic mass बन जाएगा जो कि इक्वल होगा 1 मोल के। ठीक हो गया। उसके बाद आ जाता है Molecular mass. किसी मॉलिक्यूल का आप मैस देख रहे हो, आप Molecular mass को भी ए एम यू में ही एक्सप्रेस कर रहे हो, लेकिन अगर आप ए एम यू हटाकर इसको ग्राम में एक्सप्रेस कर दोगे तो आपके पास हो जाएगा ये gram molecular mass. आपने एक कंपाउंड लिया, वाटर मॉलिक्यूल ले रहे हो, ठीक है, water molecule, 1 gram of water molecule का जो Atomic Mass होगा ना वो इक्वल होगा 18 ग्राम्स के। कहाँ आप देखो, आपने यहाँ देखो ना, आपने यहाँ निकाला था 18 ए एम यू, लेकिन अब क्या कर रहे हो आप, इस 18 एम यू की जगह आप इसको रिप्रेजेंट कर रहे हो ग्राम में, तो क्या बन जाएगा ये 1 मोल के इक्वल हो जाएगा, ये बन जाएगा gram Molecular mass. ठीक हो गया। फिर Formula mass का भी यही है कि अगर आप Formula mass को ए एम यू की बजाय ग्राम में एक्सप्रेस कर दो तो वो हमारे पास gram Formula mass बन जाएगा। 1 ग्राम ऑफ एन ए सी एल जो कि एक आयोनिक कंपाउंड है, आपको पता है आयो-, इस, अभी आपने पीछे फार्मूला वो मैस निकाला भी था जो था 58.5 ए एम यू। अब आप इस फिफ-, ए एम यू को निकाल कर इसको ग्राम में रिप्रेजेंट कर रहे हो तो ये हमारे पास gram Formula mass बन जाएगा जो इक्वल होगा 1 मोल के। यहाँ पर आपका lecture सम अप हो गया जिसमें आपने देखा Atomic Mass क्या होता है, Molecular mass क्या होता है, Formula mass क्या होता है, और फिर उनको अगर आप ए एम यू, अ, की बजाय ग्राम में रिप्रेजेंट कर दो तो वो क्या, उनका क्या नई टर्म आपके सामने आती है, gram atomic mass, gram molecular mass, gram formula mass के। ठीक हो गया। यहाँ पर आपका lecture हो गया सम अप। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।